आपका मार्ग दर्शन और विजन हमें हमेशा और लगातार मिलता रहा है इसी रोड में पर हम आगे भी बढ़ रहे हैं और भवश्यवादी प्रगतिवादी राष्टे शिक्षा नीती को लाने की सफलता की रास्ते को आगे बढ़ा रहे हैं प्रदान मंती जी आज स्कूल एजूकेशन कॉनकलिप में इसमें लगभग 15 लाख स्कूलों के 90 लाख से भी अधिक अध्यापक गण और 27 करोड से भी अधिक चात्र चात्र हैं प्रदान मंती जी आपके आशिर बात के लिए आपको साथ जुड़े वोई हैं प्रदान मंती जी 25 देशों के जहां CBSC बोर्ड के हमारे चात्र पढ़ रहे हैं ऐसे 25 देशों के चातर भी आज आपके आशिर बात के लिए यहां पर हैं आपने हाईर एजूकेशन कॉनकले में ऐसे विश्वनागरी की बात की थी जो भारती मूलियों से जुड़ा हो निश्चित रूप से या सिक्षा नीत या ऐसा विश्वनागरी को तयार करेगी जो भा अंतर राश्टी परतिस परधा पर भी भारत की पैचान दिला सके यह आपका मार्ग दर्शन हमें सामको रहा है राजयपाल समेलन के दोरान आपने रचनात्मक और सकारत्मक ताके साथ आगे बढ़ने का जो हमको विशार दिया प्रधान मंतिजी उस दिशा में हम लोग हम इसकुली सिक्सा से जोड़े विशेशग्यों ने आपने बहुमूलय सुझाव दे हैं और आज प्रधान मंतिजी इन छे थिमों पर विशेशग्यों के साथ दिन भर हम परामर्श करेंगे कस्तूरी रंगन जी मंजूल भारगाउ जी शिरदर जी सहित पूरी समेती के लो जम्रिता पूरोग प्रार्थना करता हूं कि आप हमको अपना आशिरबात दें मन्ने प्रधान मंतिजी नवश्कार मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी देश के शिक्षा मंत्री स्री रमेश पोखरियाल निशंग जी स्रिमान संजय धोत्रे जी राष्टिय शिक्षा निती के प्रारूप को तयार करने वाली समिती के अध्यक्ष डक्टर कस्तुरी रंगन जी उनकी टीम के सम्मानित सदस्यगण इस विशेई सम्मेलन में भाग ले रहे सभी राज्यों के शिक्षावीत विद्वान गन, प्राचार्य गन, शिक्षागन, देवियों और सज्जनों आज हम सभी एक ऐसे क्षण का हिस्सा बन रहे हैं जो हमारे देश के भविश्य निर्मान की नीव डाल रहा है एक ऐसा क्षण है जिसमें नए यूग के निर्मान के बीज पड़े हैं राष्ट्रियस शिख्षा निती 21 सदी के भारत को नई दिशा देने वाली है साथ्यों पिछले तीन दसकों में दुनिया का हर ख्षेत्र बदल गया हर व्यवस्ता बदल गए इन तीन दसकों में हमारे जीवन का शाहिद ही कोई पक्ष हो जो पहले जैसा ही रहा हो लेकिन वो मार्क जिस पर चलते हुए समाज भविश्य की तरफ बढ़ता है हमारी सिख्षा व्यवस्ता वो अब भी पुराने धर्रे पर ही चल रही थी पुरानी सिख्षा व्यवस्ता को बदलना उतना ही आवशक था जितना किसी खराब हुए ब्लेक बॉर्ड को बदलना आवशक होता है जैसे हर स्कूल में पिनप बॉर्ड होता है उसमें तमाम जरूरी कागय स्कूल के जरूरी आदेश बच्चों की बनाई पेंटिंग आदिया आप लोग लगाते रहते हैं यह बॉर्ड हर कुछ समय में भर भी कुछ समय में भर जाता है उस पिनप बॉर्ड पर नई क्लास के नई बच्चों की नई पेंटिंग्स लगाने के लिए आपको बडलाव करना ही पड़ता है नई राष्टिय शिक्षान निती भी नई भारत की नई उमीदों की नई आवशक्ताओं की पूर्ती का एक सशक्त माध्यम है इसके पीछे पिछले चार-पाँज वर्षों की कड़ी महनत है हर क्षेत्र, हर विद्या, हर भाषा के लोगों ने इस पर दिन रात काम किया है लेकिन ये काम अभी पूरा नहीं हुआ है एक प्रकार से कहें तो ये काम की अश्ली शुरुवात हुई है अब हमें राष्टिय शिक्षानीती को उतने ही प्रभावी तरीके से लागू करना है और ये काम हम सब मिलकर करेंगे मैं जानता हूँ राष्टिय शिक्षानीती का एलान होने के बाद आप मैंसे बहुत लोगों के मन में कई सवाल आ रहे हैं ये शिक्षानीती क्या है ये कैसे अलग है इसे स्कूल और कॉलेजों की विवस्ता में क्या बढ़लावाएगा इस शिक्षानीती में एक शिक्षक के लिए क्या है एक शात्र के लिए क्या है और सबसे एहम इसे सफलता पुर्वक लागू करने के लिए क्या करना है, कैसे करना है, ये सवाव जायज भी है और जरूरी भी है और इसलिए ही हम सब यहाँ इस कारकम में इखटा हुए है ताकि चर्चा कर सके, आगे का रास्ता बना सके मुझे बताया गया है कि कल भी दिन भर आप सभी ने इनी बातों पर घंटों मन्थन किया है, चर्चा की है टीचर्स खूद अपने हिसाब से लर्निंग मट्रियल तयार करें, बच्चे अपना ट्योई मुजियम बनाएं, पैरेंट्स को जोडने के लिए स्कूल में कॉम्यूनिटी लाइब्रेरी हो, तस्विरों के साल्थ मल्टि लिंग्वल डिक्ष्णेरी हो, स्कूल में भी कीच मुझे खुशी है कि राष्ट्रिय सिक्षान निती को लागू करने के इस अभियान में हमारे प्रिंसिपल्स और सिक्ष पूरे उत्सा से हिस्सा ले रहे हैं अभी कुछ दिन पहले शिक्षा मंत्रा लेने भी राष्ट्रियस शिक्षा निती को लागू करने के बारे में देश भरके टीचर से माय गौव पॉर्टल पर उनके सुझाव मागे थे एक सब्ता के भीतर ही पंद्रा लाग से जादा सुझाव मिले हैं ये सुझाव राष्ट्रियस शिक्षा निती को और जादा प्रभावी तरीके से लागू करने में मदद करेंगे इस विशे में और अधिक जागरुकता लाने के लिए शिक्षा मंत्रा ले अने तरह के कारकम चला रहा है साथ यो किसी भी देश के विकास को गती देने में उसकी युवा पिधी और युवा उर्जा इसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है लेकिन उस युवा पिधी का निर्माण बच्पन से ही शुरू हो जाता है जैसा बच्पन होगा भविश का जीवन काफी कुछ उसी पन निर्भर करता है बच्पन की सिक्षा उन्हें मिलने वाला वातावरण काफी हद तक यही तै करता है कि भविश में वो एजा परसन कैसा बरेगा उसकी परसनालिटी कैसी होगी इसलिए राष्ट्रिय शिक्षा नीती में बच्चों की एजुकेशन पर बहुत जादा जोड़ दिया गया है प्री स्कुल में तो बच्चा पहली बार माता पिता की छत्रचाहे के बार माता पिता की देखवाल और घर के आराम भरे माहुर से बहार निकलने की शुरुवात करता है उसे दूर होता है यह वो पहला पढ़ा होता है जब बच्चे अपने सेंसीज अपनी स्कील्स को जादा बहतर तरीके से समझने की शुरुवात करते हैं इसके लिए ऐसे स्कूल ऐसे सिक्षकों की ज़रुवत है जो बच्चों को फन लर्निंग प्लेफुल लर्निंग एक्टिविटी बेज लर्निंग और डिस्कवरी बेज लर्निंग का एनवार्मेंट दे हैं मैं जानता हूँ कि आप सोच रहे होंगों कि कॉरोना की इस टाइम में इस सब कैसे होगा ये बात सोच से ज़्यादा एप्रोच की है और वैसे भी कॉरोना से बने हालात हमेशा ऐसे ही तो नहीं लहने वाले हैं बच्चे जैसे जैसे क्लास में आगे बढ़ें उनमें जादा सिखने की भावना का विकास हो बच्चों का मन उनका मस्तिस्क वैज्यानिक और तारकिक तरीके से सोचना शुरू करें उनमें mathematical thinking और scientific temperament विक्सित हो ये बहुत आवशक है और mathematical thinking का मतलब केवल यही नहीं है कि बच्चे mathematics के problem ही solve करें बलकि ये सोचने का एक तरीका है ये तरीके हमें उन्हें सिखाना है ये हर विशय को जीवन के पहलू को mathematical और logical रूप में समझने का द्रश्यकौन है ताकि मस्तिस्क अलग अलग प्रस्पेक्टिव में analysis करें ये द्रश्यकौन मन और मस्तिस्का इविकास बहुत जरूरी है और इसलिए ही राष्टिय सिख्षान नीती में इसके तोर तरीकों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है आप लोगों में से बहुत से लोग बहुत से principles ये सोच रहे होंगे कि हम तो अपने स्कूल में पहले से ही ऐसा करते हैं हो सकता है आपकी बाद सही भी हो लेकिन बहुत से स्कूल ऐसे भी तो है जहां ऐसा नहीं होता है एक समान भाव लाना भी तो जरूरी है ये भी एक बड़ी वज़य है जो आज आपसे मैं इतना विस्तार से हो सके उतनी बारीकी पर बात कर रहा हूँ साथियों राष्ट्रियस शिक्षा नीती में पुरानी 10 प्लस 2 की जगह 5 प्लस 3 प्लस 4 इसकी व्यवस्ता बहुत सोच समरकर की गई है इसमें Early Childhood Care and Education को एक बुनियादी के रूप में नीव की रूप में शामिल किया गया है आज हम देखें तो प्री स्कूल की प्लेफुल एजूकेशन शहरों में प्राइवेट स्कूलों तक ही सिमित है वो अब गावों में भी पहुचेगी गरीब के घर तक पहुचेगी गरीब हो अमीर हो गाव हो शहर हो हर किसी के हर जगह के बच्चों को मिलेगी मुलबुत शिक्षा पर ध्यान इस नीती का सबसे महत्वपुन पहलू है राष्ट्रिय शिक्षा नीती के तहट फाउंडेशनल लीटरसी एंड न्युमरसी के विकास को एक राष्ट्रिय मिशन के रुप में लिया जाएगा प्रारमभीग भाषा का ज्ञान संख्या का ज्ञान बच्चों में सामान्य लेको पढ़ने और समझने की ख्षमता का विकास यह बहुत आवशक होता है बच्चा आगे जाकर रीड टू लर्न करें इसके लिए जरूरी है कि शरुवात में वो लर्न टू रीड करना सिखे लर्न टू रीड से रीड टू लर्न की ये विकास यात्रा फाउंडेशनल लीटरसी एंड नुमरसी के माध्यम से पुरी की जाएगी हाथियों हमें ये सुनिशित करना है कि जो भी बच्चा तीसरी कक्षा पार करता है वो एक मिनट में तीस से पहती सब्द तक आसानी से पढ़ पाएं इसे आप लोग ओरल रीडिंग फिलेंसी कहते हैं जिस बच्चे को हम इस लेवल तक लाँ पाएंगे शेप कर पाएंगे शीखा पाएंगे तो भविश में उस विध्यार्थी को बाकी सब्देश का कंटेंट समझने में और आसानी रहेगी मैं इसके लिए आपको एक सुझाव देता हूँ यह जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उनके साथ और 25 उनके दोस्त भी हों के क्लास में आप उनको कहिए कि चलो भई तुम कितनों के नाम जानते हो बोलो फिर कहो अच्छा तुम कितनी तेजी से नाम बता सकते बोलो और उसका confidence level बढ़ जाएगा फिर वही बाते बाद में लिखीत रूप में रख करके उनके अपने साथियों के नाम चलो भई तुम इसमे से किसकी के नाम बोलोगे पहले फोटो रख करके दिखा सकते हैं फिर शब्द लिख करके रखा सकते हैं अपने ही दोस्तों की पहचान से वो सिखना स्यूज कर दे इसको लर्निंग की प्रक्रिया कहते हैं इससे आगे के क्यक्षाओं में स्टूडन्स पर बोज भी कम होगा आप सिख्शन को पर भी बर्डन कम होगा साथ ही बेसिक गनित जैसे काउंटिंग एडिशन, सब्ट्रक्शन, मल्टिप्लिकेशन, डिवीजन ये सब भी बच्चे आसानी जे समझ सकेंगे ये तब संबभ होगा जब पढ़ाई कीताबों और क्लास की चार दिवारियों से बहार निकाल कर वास्विक दुनिया से जुडेगी हमारे जीवन से आसपास के परिवेश से जुडेगी आसपास की चीजों से रियल वर्ल्ड से बच्चे कैसे सिख सकते हैं इसका एक उदारण इश्वर चंद्र विद्यासागर की एक जीवन कथनी में कहानी में देखने को मिला हैं कहते इश्वर चंद्र विद्यासागर जी जब आठ साल के थे उन्हें तब तक अंग्रेजी नहीं पढ़ाई गई थी एक बार वो अपने पीता के साथ कोलकाता जा रहे थे रास्ते में सडक के किनारे उन्हें अंग्रेजी में लिखे मालिस्टोंस दिखे उन्होंने अपने पीता से पूछा कि यह क्या लिखा है उनके पिताजी ने बताया कि इसमें कोलकता कितनी दूर है यह बताने के लिए इंगलीस में गिंती लिखी है इस उत्तर से इश्वरचंदर विद्यासागर के बाल मन में और जिग्यासा बड़ी वो पूछते रहे और उनके पिताजी उन मील के पत्थरों पल लिखी गिंती बताते रहे और कोलकता पहुँचते पहुँचते इस्वरचंदर विद्यासागर पूरी इंगलीस की काउंटिन सिख गए यह है जिग्यासा की पड़ाई जिग्यासा से सीखने और सिखाने की शक्ती सात्यों जब सिख्षा को आस पास के परिवेश से जोड़ दिया जाता है तो उसका प्रभाव विद्यार्थी के पूरे जीवन पर पड़ता है पूरे समाज पर भी पड़ता है जैसे जपान को देखिए वहां शिनरिन योकु का प्रचलन है शिनरिन का अर्थ है वन या जंगल और योकु का मतलब है नहना यानि फॉरेस्ट बथिंग वहां स्टूडेंट्स को जंगलों में या जहां पैड पौधे बहुत है ऐसी जगों पर ले जाये जाता है जहां बच्चे प्रक्रूती को स्वाभाव की रूप से मैसूस करें पेड, पौधों, फुलों को सुने, देखें, टच, टेस, स्मेल, अनुभू करें इससे बच्चों का प्रक्रूती और परियावरन के जुड़ाव भी होता है और उनके होलिस्टिक तरीके से डेवलप्मेंट को भी बढ़ावा मिलता है बच्चे इसे एंजोय भी करते हैं और एक साथ कितनी सारी चीजें सीख भी रहे होते हैं मैं जब गुजरात में मुख्यमंत्री था तो मैं कारकम चला था हमने एक सुचरना की सभी स्खूलों को हमने का सभी स्खूल के बच्चे अपने गाउं के अंदर सबसे बड़ी उमर का पैड कौन सा है जिस पैड की सबसे जाना उमर हो चुई कि वो ढूंदो तो उनको सब जगा पे जाना पड़ा गाउं के आसपास के सारे पैड देखने पड़े टीचर को भूजना पड़ा और फिर सम्मेस हमत बने कि यहां यह पैड बहुत पुराना है और बाद में बच्चों ने स्कूल में आकर के उस पर गीत लिखे नीबंद लिखे वक्तुर्त्व कथाएं की यहने उस पैड का महत्मा क्या है लेकिन उस पुरी प्रक्रियमा उनको कई पैड देखने पड़े सबसे वुमर लाइक पैड का धूनना पड़ा बहुत सी चीजे वो सिखने लग गए और मैं कह सकता हूँग यह प्रयोग बहुत सफल रहा था एक तरब बच्चों को परियावरन की जानकारी मिली साथी साथ उन्हें अपने गाउं के विशे में धेर सारी जानकारियां प्राप्त करने का मोका भी मिला हमें इसी तरह के आसान और नए नए तौर तरीकों को बढ़ाना होगा हमारी यह प्रयोग न्यू एज लर्निंग का मुल मंत्र होना चाहिए एंगेज, एक्सप्लोर, एक्सप्रियंस, एक्सप्रेस और एक्सेल यानि की स्टूडन्स अपने रूची के हिसाब में गतिविद्यों में, गटनाओं में, प्रोजेक्स में एंगेज हो इसे अपने हिसाब से एक्सप्लोर करें इन गतिविद्यों, गटनाओं, प्रोजेक्स को विभिन्न द्रश्टिकों अपने एक्सप्रियंस से सिखे ये उनका पर्सनल एक्सप्रियंस हो सकता है या कॉलोबरेटिव एक्सप्रियंस हो सकता है फिर बच्चे रचनात्मक तरीके से एक्सप्रेस करना सिखे इन सब को मिला कर ही फिर एक्सेल करने का रास्ता बनता है अब जैसे कि हम बच्चों को पहड़ों पर एतिहासिक जगों पर खेतों में सुरक्षित मैनुफेक्टरिंग यूनिस में लेकर जा सकते हैं अब देखिए आप प्लास्रूम में उनको रेलिवे का एंजीन पढ़ाएं कास्रूम में आप उनको बस पढ़ाएं लेकिन कभी ताय करें कि अगर गाओं के नदिग में रिल्वे स्टेशन है तो चलो जाएंगे बच्चों को स्टेशन पर ट्रेन आती है तो एंजीन कैसा होता है दिखाएंगे फिर कभी बस स्टेशन पर ले जाएंगे बस कैसा होता है दिखाएंगे वो देख करके सिखना शुरू कर लेता है मैं जानता हूँ कई प्रिंसिपास और सिख्षर जुरूर यह सोच रहे होंगी कि वो तो अपने स्कुल में कॉलेज में ऐसा ही करते हैं मैं मानता हूँ बहुत से टीचर बड़े इनोबेटी होते हैं जी जान से लगे होते हैं करते रहते हैं लेकिन यह सब जगे नहीं होता है और हमने इन सारी अच्छी चीजों को जितना जादा फैलाएंगे हमारे साथी सिख्ष को भी सिखने का मोका मिलेगा और इस वज़र से बहुत से चात्र प्रैक्टिकल नौलेज से दूर रह जाते हैं टीचर नों का एक्सपरियन्स जितना जादा शेर होगा वो बच्चों के लाब में जाएगा साथियों हमारे देश भर में हर क्षेत्रे की अपनी कुछ न कुछ खुबी है कोई न कोई पारमपरी कला कारीगरी क्रोडक्स हर जगह के मश्यूर है जैसे कि बिहार में भागलपूर की साडिया वहां का सिल्क देश भर में फिर्मस है स्टूडेंट्स उन करगों हाथ करगों में विजिट करें देखें आखरी ये कपड़े बनते कैसे हैं उनको सिखाया जाग जरा तुम जो उसके मालिक हैं जो उस पर काम करने इनको जरा सवाल पूछो क्लास्रूम में सवाल सिखा करके ले जाए जाए फिर उनको कहा जाए हाकर गया बताओ तुमने क्या पूछा था क्या जवाब मिला यही तो लर्णी है जब वो पूछे का स्पैसिपिक कि आप धागा कहां से लाते हो धागे का रंग कैसे होता है यह साडी में चमक कैसे आती वो बच्चा से अपनी मर्जी से पूछने लगेगा आप देखिए उसको बहुत कुछ सिखने को मिल जाएगा स्कुल में भी ऐसे स्कील लोगों को बुलाए जा सकता है यह स्कील लोग आकर क्या अपनी प्रदर्शन नहीं लगा सकते हैं वो वर्क्शोप की लागा मान लीजे गाव में जो मिट्टी के बरतन बनाने वाले लोग हैं एक दिन स्कुल में बुला लिया मिट्टी के बरतन बनाने का आम स्कुल के बच्चे देखें फिर उनसे सवाल जवाब करें पूछें आप देखें वो आराम से सिख लेगा विद्यार्थियों की जिग्यासा भी भड़ेगी और जानकारी भी भड़ेगी और सिखने में रुची भी भड़ेगी तो उन्हें छोटा समझ लेते हैं अगर स्टूडेंस इन्हें देखेंगे जानेंगे तो एक तरह का भावात्मक जुड़ा होगा स्कील्स को समझेंके उनकी रिस्पेक्ट करेंगे हो सकता है बड़े होकर इन में से कई बच्चे इसे ही उद्योगों से जुड़े होगे वो सो सकता है वो ही बड़े मालिक बन जाए बड़े उद्योकार बन जाए सीखने के वहीं शुरू हो जाता है बच्चों में संवेधना जगाने की बात जबाती है अब बच्चे ऑटो रिक्षा में स्कूल आते है क्या कभी उन बच्चों को पूछा कि उस ऑटो रिक्षा वाला का नाम क्या है जो तुमें रोड ले आता है उसका घर कहा है क्या कभी उसके जन्मदीन को आपने मनाया था क्या क्या कभी आप उसके घर गए थे क्या क्या कभी आपके माबाप को वो मिला था क्या फिर बच्चों को कहो भाई तुम ऐसा करो तुम्हारा जो रिक्षा ड्रवर है जो तुम्हें लेकर के रिक्षा में लेता है तुम इतने दस सवाल पूछ के आजाओ और फिर क्लास में सब बच्चों को बताओ भी मेरा जो आटो रिक्षा वाला है वो ऐसा ऐसा है वो इस में वो भाव नहीं जगता है, कि ओटो रिक्षा मेरी जिन्दगी बना रहा है। यह सिरफ ओटो रिक्षा चलाने वाला एक चालक नहीं है। मेरी जिन्दगी को बनाने के लिए वो कुछ कर रहा है। यह संवेधन पैता होगी। उसी प्रकार से, अगर कोई दूसरा प्रफिशन भी चुनता है, इंजीनियर भी बनता है, तो उसके दिमाग में रहेगा कि फलाने पैश्यों को बहतर बनाने लिए क्या इवो इन्वेशन किया जा सकता है। इसी तरह हॉस्पिटल्स की, फायर स्टेशन की या फिर दूसरी किसी जग के विजीट भी लंग, लर्निंग का हिस्सा हो सकती है। पच्चों को ले जाना चाहिए, दिखाना चाहिए। उनको पता चलेगा अग। डॉक्टर भी कितने प्रकार के होता है। डेंटिस क्या होता है, आख का हॉस्पिटल कैसा होता है। साधन देखा गया। आख चेक करने का मशीन कैसा होता है। उसको जिग्या से यह कुछ ऐसा होता है। उस सीखेगा। साथियों राष्ट्रिय शिक्षानीति को इसी तरह तयार किया गया है ताकि सिलेबस को कम किया जा सके और fundamental चीजों पर ध्यान केंदरित किया जा सके लर्निंग को integrated एवं interdisciplinary, fund-based और complete experience बनाने के लिए एक national curriculum framework डेवलप किया जाएगा ये भी तय किया गया है कि 2022 में जह हम आजहादी के 75 वर्स मनाएंगे तो हमारे students इस नए curriculum के साथ ही नए भविश्की तरप कदम बढ़ाएंगे ये भी forward looking, future ready और scientific curriculum होगा इसके लिए सभी के सुझाव लिए जाएंगे और सभी के सुझाव और modern education system को इसमें समाहित किया जाएगा साथियों भविश्की दुनिया हमारी आज की दुनिया से काफी अलग होने वाली है हम इसकी जरुरतों को अभी से देख सकते हैं, sense कर सकते हैं ऐसे में हमें अपने students को 21st century की skills के साथ आगे बढ़ाना है ये 21st century की skills क्या होगी? ये होगी critical thinking, creativity, collaboration, curiosity और communication हमारे students sustainable future, sustainable science को समझे, उस दिशा में सोचे ये सब आज समय की मांग है, बहुत जरूरी है और इसलिए छात्र शुरुवात से ही coding सिखे, artificial intelligence को समझे, internet of things, cloud computing, data science और robotics इससे जुड़े सारी बातों को भी उसके परीशे में उसको लाना होगा, हमें इसको देखना होगा साथियों, हमारी पहले की जो सिक्षा नीती रही है, उसने हमारे students को बहुत ही बांध भी दिया था जैसे उधान के तौर पर लें, तो विध्यारती, science लेता है, वो arts या commerce नहीं पढ़ सकता था Arts, commerce वालों के लिए मान लिया गया कि ये history, geography, accounts इसलिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये science नहीं पढ़ सकते लेकिन क्या real world में हमारे आपके जीवन में ऐसा होता है कि केवल एक ही फिलकी जानकरी से सारे काम हो जाएंगे, हकिकत में सभी विशय एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, her learning interrelated है, students कोई एक विशय ले लेते हैं, बाद में उन्हें लगता है कि वो दूसरे किसी छित्र में ज्यादा बहतर कर सकते हैं, लेकिन वर्तमान ववस्ता बढ़लाव का नई संभावनाओं से जुड़ने का अवसर ही नहीं देता, बहुत से बच्चों के ड्रॉप आउट होने का सबसे बड़ा कारण भी यही होता है, और इसलिए राष्ट्रिय शिक्षान निती छात्रों को कोई भी विशय चुन्ने की आज़ादी दी गई है, मैं समता हूँ कि सबसे बड़े सुधार के तौर पर हम इसे देख सकते हैं, अब हमारे यहां युवां को साइंस, हुमेनिटी या कॉमर्स में से, किसी एक ब्रैकेट में फीट होने की ज़रुवत नहीं है, देश के हर स्टुडेंट्स को, उसकी प्रतिभावों को अब पूरा मौका मिलेगा, साथियों, राष्ट्रिय शिक्षान निती एक और बहुत बड़ी समझ्या को भी एड्रेस करती है, यहां तो बड़े-बड़े अनुभवी और जानकार लोग मेरे सामने उपस्तित है, आपने जिरूर महसुस किया होगा कि हमारे देश में लर्निंग ड्रिवन एजुकेशन की जगर कोई बुरा मत मानना, लेकिन हकीकत है, आस्तिति यह हैं, मार्क्स और मार्क्सिट यह एजुकेशन हावी है, लर्न तो बच्चे तब भी कर रहे होते हैं, जब वो खेल रहे होते हैं, जब वो परिवार में बात कर रहे होते हैं, जब वो बाहर आपके साथ घुमने जाते हैं, लेकिन अक्सर माता पिता भी बच्चों से ये नहीं पुषते हैं कि बेटे तुमने क्या सीखा बेटी तुमने क्या सीखा नहीं पुषते हैं पुछते हैं तो क्या पुछते हैं यहीं पुछते हैं कि मार्स कितने आये हर चीज वही जाकर के अटल जाती है कुछ परिवार हैं उनको आदत होगे पुछते हैं अच्छा आज कुल में खाना क्या मिला था इन ही ठीजों के आजपास टेश्ट में नंबर कितने नंबर आये हैं एक टेश्ट एक मार्सीट क्या बच्चों के सिखने की उनकी मानसीक वकास की पैरामेटर हो सकती हैं आज सच्चा ये हैं कि मार्सीट मानसीक प्रेशर सीट बन गई है और परिवार की प्रेश्टी सीट बन गई है परिवार के लिए प्रेश्टी सीट है बच्चे के लिए प्रेशर सीट है पढ़ाई से मिल रहे इस तनाव को, mental stress से अपने बच्चों को निकालना, राष्ट्रिय शिक्षा नीती का एक मुख्य उद्देश है परिक्षा इस तरह होनी चाहिए कि छात्रों पर इसका बेवजय का दबाव न पड़ेगी और कोशिच यह है कि केवल एक परिक्षा से छात्र छात्राओं का मुल्यांका न किया जाए बल्कि self-assessment, peer-to-peer assessment यह छात्रों के विकास के विबिन पहलों का मुल्यांकन हो इसलिए राष्ट्रिय शिक्षा नीती में मार्क्सिट की वज़ उसकी जगह होलिस्टिक रिपोर्ड कार्ड इसकर बल दिया गया इसकी बात कही गई है होलिस्टिक रिपोर्ड कार्ड विद्ध्यार्थियों के यूनीक पोटेंशल, एप्टिचूड, एटिचूड, टैलेंट, स्कील्स, एफिशन्सी, कॉंपिटन्सी और पॉसिबिलिज की डिटेल्स शिट होगी मुल्यांकन प्रणानिके में संपुण सुधार के लिए एक नए राष्टिय मुल्यांकन केंद्र परक्ति स्थापना भी की जाएगी साथियों राष्टिय स्थिक्षा निती के आने के बात से भी ये भी चर्चा काफी तेज है कि बच्चों को पढ़ाने की भाषा क्या होगी इसमें क्या बढ़लाव किया जा रहा है यहां हमें एक ही वैज्ञानिक बात समझने की जरुत है कि भाषा सिख्चा का माध्यम है भाषा ही सारी सिख्चा नहीं है किताबी पढ़ाई में फंसे फंसे कुछ लोग ये फर्क ही भूल जाते हैं और इसलिए जिस भी भाषा में बच्चा आसानी से सिख सके चीजें लर्न कर सके वही भाषा पढ़ाई की भाषा होनी चाहिए ये देखना जरूरी है कि जब बच्चे को हम पढ़ा रहे हैं तो जो हम बोल रहे हैं क्या वो समझ पा रहा है समझ रहा तो कितनी आसानी से समझ रहा है कहीं ऐसा तो नहीं है कि विशय से ज़्यादा बच्चे की उर्जा भाषा को समझने में ही खप रही है इनी सब बातों को समझते हुए जानातर देशों में भी आरंबिक शिक्षा मात्रू भाषा में ही दी जाती है आप मैंसे बहुत से लोग ये जानते होंगे कि 2018 में प्रोग्रेम फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट एसेजमेंट पीशा की टॉप रेंकिंग वाले जितने देश ते जैसे की इस्टॉनिया, आरलेंड, फिंडलेंड, जपान, साउथ कोरिया, पोलाण, इन सब देशों में प्रात्मिक शिक्षा मात्रु भाषा में ही दी जाती है ये बात स्वाभाविक है कि जिस भाषा को सुनते हुए बच्चे पलते हैं, जो भाषा घर की भाषा होती हैं, उसी में बच्चों की सीखने की गती बैतर होती है वरना होता ये हैं कि बच्चे जब किसी दूसरी भाषा में कुछ सुनते हैं, तो पहले वो मन में उसे अपनी भाषा में ट्रांसलेट करते हैं, फिर उसको समझते हैं बाल मन में ये बड़ी उल्जन पैदा करती हैं, बहुत स्ट्रेश देने वाली बात होती है, इसका एक और पहलू भी है हमारे देश में खासकर ग्रामिंट शेत्र में, पढ़ाई मात्रु भासा से अलग होने पर, जादातर पैरेंट्स बच्चों की पढ़ाई से जूडबी नहीं पाते हैं ऐसे में बच्चों के लिए पढ़ाई एक सहच प्रक्रिया नहीं रह जाती, बलकि पढ़ाई स्कूल की एक ड्यूटी बन जाती है पैरेंट्स बच्चों के बीच में एक खाई हो जाती है, एक दिवार हो जाती है इसलिए जहां तक संबभ हो, कम से कम ग्रेड फाईव, कक्षा पांच तक सिक्षा का माध्यम, मात्रु भाषा, स्थायनी ये भाषा रखने की बात राश्ट्य शिक्षा नीती में कही गई है मैं देखता हूँ, कुछ लोग इसे लेकर ब्रह्मे भी रहते हैं, राश्ट्य शिक्षा नीती में मात्रु भाषा के अलावा कोई अन्य भाषा शिखने शिखाने पर कोई प्रतिवन नहीं है, कोई रोक नहीं लगाई गई है अंग्रेजी के साथ जो भी विदेशी भाषा हैं, अंतर राश्ट्य पटल पर सहायक है, अगर बच्चों का मन करता है, जुरूर पड़े, सिखें, किसको इतराज नहीं है और जितना जादा सीखेगा, अच्छा ही होगा, लेकिन साथ साथ सभी भारतिय भाषाओं को भी प्रमोट किया जाएगा, ताकि हमारी विदेश के अलग-अलग राज्यों की भाषा वहां की संस्कृति से परिचीत हो सके, हर छेत्र का एक दूसरे से रिष्टा मजबूत हो साथियों, राष्ट्रिय सिख्षा नीती की इस यात्रा के पत्प्रदर्शक आप सभी हैं, हमारे देश के सिख्षक हैं, चाहे नए तरीके से लणनी हो, चाहे परक के जरिये नई परिक्षा हो, स्टूडन को इस नई यात्रा पर लेकर सिख्षकों ही जाना है और ये बाद स्वाब है, कि हवाई जहाद प्लेन कीतना भी एडवांस क्यों न हो, उडाता पाइलोटी है, इसलिए ये सभी सिख्षकों को भी काफी कुछ नया लन करना है, काफी कुछ पुराना अनलन भी करना है पुराना भूलना भी है, दो हजार बाइस में जब आजादी के 75 वर्ष पूरे होंगे, तब भारत का हर स्टूडेंट, राष्टियस शिक्षानिती द्वारा प्ताय किये गए, दिशान निर्देशों में पड़े, ये हम सब की सामोहिक जिम्मेदारी है मैं सभी शिक्षकों, प्रशासकों, स्वयम से भी संगठनों और अभी भावकों से आभान करता हूँ कि वे इस राष्टिय मिशन में अपना सहीयोग दे, मुझे पुरा विश्वास है कि आप सभी शिक्षकों के सहीयोग से देश, राष्टियस शिक्षानिती को सफलता पुरवक लागू कर पाएगा मैं अपनी बात समाप्त करने से पहले, शिक्षकों के माध्यम से, एक बात आगरत से कहना चाहूँगा कि कोरोना के काल में, इस संक्ट की घड़ी में, आप भी औरों को, जिन मर्यादाओं का पालन करना है, वो बार बार बताते रहें, बार बार शिखाते रहें, दोगज की दूरी की बात हो, मास्क या फेस कवर की बात हो, अपने परिवार में बुजुर्गों को पुरा ख्याल रखने की बात हो, स्वच्छता की बात हो, बाहर कहीं थूकने विगने की बात गलतिया न हो, ये इस लड़ाई को लणने का नेतृत्व भी हम सबको करना है, और शिख्षक बड़ी आसानी से कर सकते हैं, बड़ी आसानी से बात घर घर पहुंचा सकते हैं, और शिख्षक जब कोई बात करते हैं, तो स्टूडन्ट बहुत विश्वास के साथ मानता है, स्टूडन्ट को सामने प्रधान मंत्री ने ये कहा कहोगे, और मेरे सिख्षक ने ये कहा कहोगे, तो मैं दावे से कहता हूँ, स्टूडन्ट प्रधान मंत्री ने कहा है, उस पर चार सवाल करेगा, लेकिन सिख्षक ने कहा है, उस पर एक भी सवाल नहीं करेगा, वो गर ज शक्ति है और इस शेत्र से जुड़े भी कई पीडियों ने तपश्या करकर के इसे आपको विरासत में दिया है और जब ऐसी चीज़ आपको विरासत में मिली है तब आपका दाइत्व भी बहुत बढ़ जाता है बुझे बिस्वास है मेरा देश का शिक्षक वरंद भारत के उजवल भविश्य के लिए इसको एक मिशन के रूप में लेगा मन लगा करके करेगा देश का एक एक बालक आपकी शिक्षा को ग्रहन करने के लिए तयार होता है आपके आदश्यों को पालन करने के लिए तयार होता है आपके इरादों को चरितार करने के लिए तयार होता है वो दिन रात महनत करने के लिए तयार होता है अगर एक बार शिक्षक कह दें, वो सब कुछ मानने को तयार होता है, मैं समझता हूँ कि माबाप, शिक्षक, शिक्षक संस्तान, सरकारी ववस्ता हम सबने मिल करके इस क्वाम को करना है, मुझे विश्वास है कि ये जो ज्यान यग्य चल रहा है, ये जो शिक्षा परव चल पांच सितंबर से ले करके लगातार, अलग अलग छेत्र के लोग इसको आगे बढ़ाने के लिए काम में लगे हैं, ये प्रयास बहुत ही अच्छे परिणाम लाएगा, समय से पहले परिणाम लाएगा, और सामोही कर्तव्यक के भाव के करन होगा, इस विश्वास के दाथ मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, आप सबको बहुत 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 शुब कामनाय देता हूँ, और हमेशा हमेशा मैं टीचर को नमन करता हूँ, आज वर्च्वल माध्यम से भी आपको नमन करते हुए, मैं मेरी वानी को वराम देता हूँ, बहुत पर धन्यवाद लागू करने के लिए नई दिशा दिखाएंगे शिक्षा मंत्राले आपको आश्वासन देता है विश्वास देता है कि इसको कार्यानवित करने के लिए सक्रिय रूप से हम कार्य करेंगे शिक्षा मंत्राले यह हम सभी सहभागियों की ओर से पुना आपका हर्दी काबार धन नवाद, नमश्कार. नवाद, नमश्कार.